नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel himquizofficial में। तो दोस्तों आज हम आपके लिए एक बार फिर से synonyms antonyms का मॉक टेस्ट लेकर आए हैं और इस पर हमारा पहले भी वीडियो आ चुका है, अगर आपने नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो दोस्तों सभी क्वेश्चन जो हैं वो इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए 30 में से कम से कम 25 क्वेश्चंस आप करने की कोशिश करें और अपना स्कोर जो है वो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो दोस्तों आज हम करेंगे HP police constable exam preparation 2022 के लिए 30 इंपॉर्टेंट synonyms and antonyms का मॉक टेस्ट। ठीक है, तो ये होगा मॉक टेस्ट नंबर 54। तो शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। तो सबसे पहले हम डायरेक्शन पढ़ लेते हैं। In each question below out of the four alternatives choose the one which waste नहीं होगा, यहाँ पे मोस्ट होगा। Most expresses the meaning of the given word. ठीक है जी, तो फर्स्ट है हमारा सिनोनिम। सबसे पहले हम कर, क्या करेंगे, synonyms करेंगे। तो फर्स्ट सिनोनिम है कनेसर। ठीक है, तो कनेसर का मीनिंग क्या होता है? कनेसर का मीनिंग होता है विशेषज्ञ, जो कि पारखी होता है, माहिर होता है किसी चीज में, कनेसर। ठीक है, तो इसके लिए ऑप्शंस दिए गए हैं ट्रस्टवर्थी, एक्सपर्ट, चीट या करप्ट। तो यहां पर इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी एक्सपर्ट। ठीक है, एक्सपर्ट विशेषज्ञ ही होते हैं। ठीक है, एक्सपर्ट जिसको बोलते हैं। नेक्स्ट है हाइब्रिड। ठीक है, हाइब्रिड का मीनिंग होता है संकर। ठीक है, वर्ण संकर जिसको बोलते हैं हिंदी में। कोई चीज ऐसी जो दो अलग अलग एलिमेंट्स को मिलाकर बनी हो। ठीक है, दो अलग अलग एलिमेंट्स को बना के जो चीज बनती है उसे हाइब्रिड बोलते हैं। ठीक है, जैसे हाइब्रिड बीज होते हैं। ठीक है, तो इसे इंग्लिश में क्रॉस भी बोलते हैं, क्रॉस ब्रीड भी बोलते हैं। ठीक है, तो इसके लिए आपको ऑप्शंस दिए गए हैं क्लीन, क्रॉस, सुपर्ब या सीरियस। तो यहां पर इसका जो सही सिनोनिम होगा वो होगा क्रॉस, ऑप्शन बी। ठीक है, क्रॉस का मीनिंग भी सेम होता है, दो अलग अलग चीजों को मिलाकर जो एक चीज बनती है उसे बोलते हैं। ठीक है, हाइब्रिड क्रॉस, क्रॉस ब्रीड। ठीक है, नेक्स्ट है फ्रैक्शियस। और फ्रैक्शियस का मीनिंग क्या होता है? फ्रैक्शियस होता है दोस्तों झगड़ालू होता है जो, ठीक है, जिस जिस पर कोई नियंत्रण नहीं होता, लड़ाकी लड़ाके प्रवृत्ति का जो व्यक्ति होता है फ्रैक्शियस। ठीक है, तो इरिटेबल, शैटर्ड, पार्टीशनड या अनफेयर। तो बताइए सही जवाब। तो दोस्तों ऑप्शन ए इरिटेबल। ठीक है, इसका जो सिनोनिम होगा इरिटेबल का चिड़चिड़ा बोलते हैं ना, इरिटेशन हो रही है, इरिटेट इरिटेट कर रहा है, चिड़चिड़ा स्वभाव। ठीक है, चिड़चिड़ा होना, इरिटेट होना। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 4 स्प्यूरियस। अब स्प्यूरियस का मीनिंग क्या होता है? स्प्यूरियस होता है जाली, नकली, ठीक है, कृत्रिम रूप से बना हुआ, उसे बोलेंगे स्प्यूरियस। तो यहां पर ऑप्शंस हैं जेन्युइन, फॉल्स, रेडिली अवेलेबल या आउटस्टैंडिंग।
तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा फॉल्स, ठीक है। फॉल्स का मतलब झूठा, नकली, ठीक है, सेम हो गए दोनों। Spurious, right synonym for spurious is false, option B is the right answer. Next है क्वेश्चन नंबर फाइव, वेरिटी। अब वेरिटी का मीनिंग क्या होता है? वेरिटी का मीनिंग होता है सच्चाई, सत्य, ठीक है, जो सच्चाई है, हकीकत है, उसको बोलेंगे वेरिटी। तो इसके लिए ऑप्शंस हैं ट्रुथ, चेंज, होलसम, डिफर। तो truth is the right answer, ठीक है, ट्रुथ मीन सच्चाई। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, वेस्टिब्यूल। अब वेस्टिब्यूल का मीनिंग क्या होता है? वेस्टिब्यूल का मीनिंग होता है जो एक दहलीज होती है हमारे घर में, ठीक है, प्रवेश द्वार जिसको बोलते हैं, प्रवेश करने दहलीज होती है ना जिसमें प्रवेश करते हैं, ढला दलान बोलते हैं जिसको, या बरोठा भी बोलते हैं, ठीक है। तो वेस्टिब्यूल दहलीज, तो ऑप्शंस हैं डायरेक्टेड, इन्वेस्टमेंट, लॉबी या इडलिंग। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी लॉबी। लॉबी का मीन्स होता है प्रवेश कक्ष जो होता है, ठीक है, उसको लॉबी बोलते हैं। Option C is the right answer. Next है गुलिबल। अब गुलिबल का मीनिंग बताइए क्या होता है? गुलिबल का मीनिंग होता है भोला, भोला होता है जो सीधा साधा होता है, ठीक है, उसको बोलेंगे गुलिबल। तो नेक्स्ट ऑप्शंस हैं आपके लिए हंग्री, फुलिश, इंसेन या चीकी। तो इसके लिए जो नियरेस्ट सिनोनिम, इसका नियरेस्ट मीनिंग आ जाएगा सिनोनिम, तो वो होगा फुलिश, ठीक है। फुलिश भी क्या होता है, वैसे फुलिश का मीनिंग तो मूर्ख होता है, पर जो सीधा साधा होता है उसे मूर्ख बनाया जा सकता है, ठीक है। जो सीधा साधा होगा उसे मूर्ख बनाने में ज्यादा देर नहीं लगती। तो जल्दी बातों में आ जाने वाला, ठीक है, मूर्ख, फुलिश, गुलिबल, फुलिश। तो नेक्स्ट क्या है हमारा यहाँ पे इनफ्रिंज, ठीक है। इनफ्रिंज क्या होता है? उल्लंघन करना या निरादर करना या किसी नियम को तोड़ना, ठीक है, दैट इज इनफ्रिंज। तो इसके लिए ऑप्शंस हैं फिल्टर, डिसोबे, थोड़ी डिसोबे होगा सॉरी यहाँ पे डिसोबे, ठीक है, बी ई वाई, डिसोबे। तो बाउंड्री, श्रिंक। तो यहां पर बताइए सही जवाब क्या होगा इसका? तो दोस्तों जो मिसिंग है डिसोबे, यहाँ पे डिसोबे इसका सही जवाब है। डिसोबे मतलब ओबे नहीं करना, ठीक है, डिसोबे उल्लंघन करना, आदेश का पालन ना करना, दैट इज डिसोबे. तो इसके लिए राइट सिनोनिम क्या हुआ? Disobey. Option B is the right answer. Next है क्वेश्चन नंबर नाइन, बॉवल, ठीक है, बॉवल, इसके लिए सही आपने सिनोनिम बताना है कौन सा होगा इनमें से। तो बॉवल का मीनिंग क्या होता है? लड़खड़ाना, ठीक है, डगमगाना या लड़खड़ाना। तो इलास्टिक, हीटेड, ट्रेम्बल, जंपी, तो इनमें से कौन सा होगा सही? तो दोस्तों ट्रेम्बल, ट्रेम्बल क्या? कांपना, ठीक है, लड़खड़ाना का सिनोनिम का हुआ कांपना, ठीक है, बॉवल का क्या हुआ? ट्रेम्बल। तो नेक्स्ट है एरुडाइट। अब एरुडाइट का मीनिंग क्या होता है? वैज्ञानिक, ठीक है, जिसे विद्वान बोलते हैं, ज्ञानी बोलते हैं, दैट इज एरुडाइट. तो हार्श, स्टेन, क्विक, लर्नड, तो इसका सही जवाब होगा लर्नड, ठीक है, लर्नड मतलब सीखा हुआ, सीखा हुआ विद्वान व्यक्ति, ठीक है। तो नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन, ग्राइमी। अब ग्राइमी का मीनिंग क्या होता है? गंदा, मैला, सांवला, ठीक है, उसे बोलेंगे ग्राइमी। तो इसके लिए ऑप्शंस हैं clean, shiny, creased, slippery. Sorry यहाँ पे क्लीन नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा अनक्लीन, ठीक है, अनक्लीन। तो अनक्लीन, शाइनी, ग्रीस्ड, स्लिपरी। तो बताइए सही जवाब क्या होगा इसका? तो दोस्तों unclean, option A is the right answer. Unclean का मीनिंग क्या हुआ? जो साफ नहीं है, ठीक है, जो क्लीन नहीं है। नेक्स्ट है किंडल। किंडल का मीनिंग क्या होता है? किंडल का मीनिंग होता है आग, ठीक है, प्रज्वलित, प्रज्वलित, प्रज्वलित करना या सुलगाना, आग जलाना, उसे बोलेंगे किंडल। तो सॉफ्ट, पिटी, फायर, मेक। तो क्या होगा इसका सिनोनिम सही? फायर, ठीक है, आग, ठीक है, आग से, आग के साथ मिलता जुलता है तो fire is the right answer. Next है टेडियस। टेडियस का मीनिंग क्या होता है? टेडियस का मीनिंग होता है धीमा, ठीक है, जो थकाऊ है, थकने वाला, कठिन काम, ठीक है, उसे बोलेंगे टेडियस। तो लाइवली, मिनट, टायरिंग या सिंगल। तो टायर्ड होता है थकावट, थकना, टायर्ड, ठीक है, टायरिंग बना उससे, ठीक है, टायरिंग मीन्स थकाने वाला काम, ठीक है, टायरिंग वर्क। तो टेडियस का synonym tiring, option C is the right answer. तो नेक्स्ट है ओवरकास्ट। अब ओवरकास्ट का मीनिंग क्या होता है? मेघयुक्त, बादलों से घिरा हुआ, धुंधला, ठीक है, उसे बोलेंगे ओवरकास्ट। तो अनाउंस, प्रोजेक्ट, डल या कैरी। तो यहां पर जो वर्ड डल है, डल का मीनिंग क्या होता है? मंद, धीमा, धुंधला, ठीक है, डल शाइन, ठीक है, जिसकी शाइन ना हो। तो बादल पड़ते हैं तब भी शाइन नहीं रहती है, ठीक है। तो ओवरकास्ट का मीनिंग क्या हुआ? सॉरी, सिनोनिम क्या हुआ? डल। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा जेपर्डी, ठीक है, इसका आपने सिनोनिम बताना है, क्या होगा? फन, एक्शन, मैरी या डेंजर। तो जेपर्डी का मीनिंग होता है, मीनिंग होता है खतरा, ठीक है, खतरा होना या फिर संशय होना, संदेह होना, ठीक है। तो इसके लिए बताइए सही सिनोनिम कौन सा होगा? फन, एक्शन, मैरी, डेंजर। तो डेंजर होगा, ठीक है, option D is the right answer. Danger क्या होता है? खतरा। नेक्स्ट है in each question below out of the four alternatives choose the word which is most nearly the opposite in meaning to the given word, ठीक है। अब आपने ऑपोजिट बताना है, मतलब एंटोनियम बताना है आपने इसका, जो आपको आगे क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले है ट्रांशिएंट। अब ट्रांशिएंट का मीनिंग क्या होता है? ट्रांशिएंट का मीनिंग होता है क्षणिक होना, थोड़ी देर के लिए, ठीक है, जो थोड़ी देर के लिए हो, कम समय के लिए हो, उसे बोलेंगे ट्रांशिएंट। ऑप्शन है पासिंग, ब्रीफ, ल्यूसिड, एटर्नल। तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा eternal, option D is the right answer, ठीक है। एटर्नल का मीनिंग क्या होता है? अनंत, जो अनंत है, जिसका अंत नहीं है, अनादि, अविनाशी, ठीक है, जो तो क्षणिक का क्या हो गया? उल्टा हो गया ये, ठीक है। Option D is the right answer. Next है इफेक्टिव। अब इफेक्टिव के लिए जो यहाँ पे मीनिंग है प्रभावी, ठीक है, प्रभावी होना, प्रभावयुक्त, तो उसे बोलेंगे effective. Potent, able, futile, sharp. तो क्या उसका, इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर होगा फ्यूटाइल, ऑप्शन सी, ठीक है। फ्यूटाइल क्या होता है? अप्रभावी, निष्फल, जो व्यर्थ है, ठीक है, उसे बोलेंगे futile. Option C is the right answer. Next है आउस्ट। अब आउस्ट का मीनिंग क्या होता है? आउस्ट का मीनिंग होता है बाहर निकालना, आउट करना, हटाना, ठीक है। तो ऑप्शंस हैं स्पॉइल, रिन्यू, इंडक्ट या फिर आउटडू। तो इसका सही जवाब होगा इंडक्ट, ऑप्शन सी, ठीक है। इंडक्ट का मीनिंग क्या होता है? प्रतिष्ठापित करना, मतलब शुरू करना, पदासीन करना, पदासीन करना, पद पर आसीन करना, ठीक है, बिठाना। तो बाहर निकालने का उल्टा क्या हुआ? बिठाना, ठीक है। Option C is the right answer. Next है सस्टेन। सस्टेन होता है बनाकर रखना, निरंतर, ठीक है, सस्टेन तो बोलते हैं ना होप सस्टेन्स लाइफ, ठीक है। तो सस्टेन्स मीन बनाए रखना, संभालना, ठीक है। तो इसका उल्टा क्या होगा? ऑपोजिट, रूल, अपलो, अपहोल्ड, इंपोज या रिसिस्ट। तो इसका होगा इंपोज, ऑप्शन सी। इंपोज का मीनिंग क्या होता है? थोपना या लगाना, ठीक है। तो नेक्स्ट है lofty, option sublime, flat, shrill, terse, ठीक है। तो लॉफ्टी का मीनिंग क्या होता है पहले ये जान लें। लॉफ्टी का मीनिंग होता है बुलंद, ठीक है, ऊंचा, ठीक है। तो इसके लिए सही जवाब होगा flat, option B. Flat means समतल है, जो सपाट है, ऊंचा नहीं है, समतल है, ठीक है। Option B is the right answer. Next है 21 ल्यूशियस। ल्यूशियस के लिए सही मीनिंग क्या होगा इसका? ल्यूशियस होता है टेस्टफुल, जो स्वाद है, ठीक है, सुस्वाद जिसे बोलेंगे, जिसका स्वाद बहुत अच्छा है, ल्यूशियस। तो शाइनिंग, टेस्टी, ईयरी या सावर। तो इसका सही जवाब होगा सावर, ठीक है। सावर का मीनिंग क्या होता है? खट्टा या कटु, ठीक है, कुछ भी हो सकता है। तो option D is the right answer. Next है रेवेन्यू। रेवेन्यू क्या होता है? राजस्व, राज्य को होने वाली आय, उसे बोलेंगे राजस्व। तो इनकम, आउटले, कंस्ट्रक्ट, रिपील। तो क्या होगा इसका सही जवाब? Outlay, option B is the right answer, ठीक है। आउटले का मीनिंग क्या होता है? परिव्यय करना, खर्च करना, जो लागत आई है उस पर, ठीक है। तो नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे टेंगिबल, ठीक है। टेंगिबल क्या होता है? जो वास्तविक है, सच्चा है, उसे बोलेंगे टेंगिबल। तो इंडिपेंडेंट, अनरियल, मैटेरियल या सेलिएंट। तो क्या होगा इसका सही जवाब? तो इसका सही जवाब होगा अनरियल, जो रियल नहीं है, वास्तविक नहीं है, ठीक है। इसका उल्टा हो गया, अपोजिट हो गया। Option B is the right answer. Next है फिंडिश। अब फिंडिश का मीनिंग क्या होता है? फिंडिश का मीनिंग होता है पैशाचिक होना या नीच, दुष्ट, शैतान, उसे बोलेंगे फिंडिश, ठीक है। तो करप्ट, एंजेलिक, वैल्यूएबल या रिवरेंट। तो एंजल क्या होता है? एंजेलिक, सॉरी, एंजेलिक क्या होता है? जो दिव्य है, ठीक है, स्वर्ग का दूत, देवदूत, देवदूत के समान है, उसे बोलेंगे एंजेलिक, ठीक है, देवता के समान। अब नेक्स्ट है नेबुलस। अब नेबुलस का मीनिंग क्या होता है? जो अस्पष्ट है, धुंधला है, जो साफ नहीं है, ठीक है, स्पष्ट नहीं है, उसे बोलेंगे नेबुलस। तो क्लियर, कंफ्यूज्ड, केयरफुल या सेंट्रल। तो इसका सही जवाब होगा क्लियर, जो साफ है, स्पष्ट है, ठीक है जी। नेक्स्ट है क्वेश्चनेबल, क्वेश्चनेबल होता है जो संदेह युक्त है, ठीक है, संदिग्ध है, शंका, शंका है जिसमें कोई, उसे बोलेंगे क्वेश्चनेबल, ठीक है। तो इसका ऑपोजिट क्या होगा? सब्जेक्टिव, डिस्प्यूटेड, सर्टेन या डिडक्टिव। तो इसका ऑपोजिट होगा ऑप्शन सी सर्टेन, ठीक है। अब सर्टेन का मीनिंग होता है असंदिग्ध, जो स्पष्ट है, निश्चित है, ठीक है। Option C is the right answer. Next है ब्लेमिश। ब्लेमिश का मीनिंग क्या होता है? ब्लेमिश का मीनिंग होता है दोष, ठीक है, धब्बा युक्त, दोष युक्त, उसे बोलेंगे ब्लेमिश, जिसपे कोई धब्बा है या दोष है, ठीक है। एक्लेम, स्पॉटलेस, एडवांस या रेटर्ड। तो इसका सही जवाब होगा spotless, option B. Spotless means spot रहित, धब्बा रहित, दोष रहित, दाग रहित, ठीक है। Option B is the right answer. Next है एक्स्ट्रावेगेंट। अब एक्स्ट्रावेगेंट का मीनिंग क्या होता है? फिजूल खर्ची, अत्यधिक खर्च करना, ठीक है, जो अत्यधिक खर्च करता है पैसा, ठीक है, उसे बोलेंगे एक्स्ट्रावेगेंट। तो फ्रैंक, क्रेडिबल, पार्शियल या स्टिंगी। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी स्टिंगी। स्टिंगी होता है कंजूस, मक्खीचूस, ठीक है। Option D is the right answer. Next है क्वेश्चन नंबर 29, डेविएट। डेविएट का मीनिंग क्या होता है? क्रूर, भयंकर, निर्दयी जो होता है उसे बोलेंगे डेविएट। तो ऑब्सक्योर, मैग्नीफाई, परसिस्ट या रिस्टोर। तो क्या होगा इसका सही जवाब? इसका सही जवाब होगा परसिस्ट, ठीक है। परसिस्ट मीन्स जो आडंबर विहीन है, जिसमें कोई दिखावा नहीं है, ठीक है, विनीत है जो, ठीक है, persist. Option C is the right answer. तो नेक्स्ट एंड लास्ट एंटोनियम है हमारा फिरोशियस। और फिरोशियस का मीनिंग होता है भटकना, विचलित होना, ठीक है, दृढ़ ना रहना, उसे बोलेंगे फिरोशियस। तो इसके लिए प्रोलिफिक, स्ट्रॉन्ग, मॉडेस्ट या वाइल्ड। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी मॉडेस्ट। अब मॉडेस्ट का मीनिंग क्या होता है? भट, जो भटकता नहीं है, जो दृढ़ रहता है, ठीक है, अडिग रहता है, उसे बोलेंगे modest. Option C is the right answer. तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और नेक्स्ट वीडियो आपको कौन से टॉपिक पे चाहिए कमेंट में ज़रूर बताएं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखें अपना। जय हिंद, जय भारत।